इस समय कुछ रासियों के जातकों के करियर और कारोवार में तरक्की मिल सकती है वही जो तिस आचाले पंडित पंकज पाठक के अनुशार बताया गया है कि ग्रह समय समय पर रासी परिवर्दन करके द्रेगही एवं राजियों को निखमान करते हैं जिसका प्रभाब मानब जीवर एवं प्रजवी पर देखने को मिलता है बता दें कि 8 दिसंबर को मंगल गए परी रासी प्रश्चिक को छोड़कर धनु राशी में प्रविश करेंगे एवं धनु राशी में सूर एवं बुट पहले से ही मिराजबान है जिससे धनु राशी में त्रेगे ही योग बनने जा रहा है ऐसे में इस योग का प्रवाब सभी राश्यों पर तो देखने तो मिलेगा ही लेकिन तीन ऐसी राशिया हैं जिनके सथ इस समय अच्छे दिन शुरू हो सकते हैं देखिए 27 दिसंबर के बाद लगबग 28 दिसंबर से सूर और बुद्ध तो पहले से धनु राशी में हैं तो मंगल का भी धनु राशी में प्रवेश हो जाएगा, तो सूर बुद्ध और मंगल तीनों धनु राशी में आ जाने के करण यहां योग क्रीग रही योग के बनने से मेश धनु और तुला राशी वालों को कुछ विसेश फाइदा होगा क्योंकि इस्त्रीक रही योग का गोचर की कुर्णी में नवम भाव के सांग संबन बन रहा है नवम भाव भागय का रहता है तो मेश धनू और तुला इन तीन रासी वालों के भागय में उन्नती हम कह सकते हैं धन की ब्रद्धी के अपार इत्यादी में सफलता कि इनके योग उन्हां कि झार की भी, प्रद्धी प्रद्धी टाष्ट आ जा।